श्रीराम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, लेकिन इस पल के मंदिर निर्माण से जुड़े हुए लोगों को लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी, सालों कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़े। भविष्य में ऐसी परिस्थितियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए श्रीराम जन्मभूमि तीर्थक्षेत्र ट्रस्ट अब राम मंदिर निर्माण स्थल पर जमीन में लगभग दो हज़ार फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखेगा। इसका मकसद यह है कि सालों बाद भी यदि कोई श्रीराम जन्मभूमि के बारे में जानना चाहे तो वो इससे जान सकता है। इसीलिए श्रीराम जन्मभूमि मंदिर पर मंदिर निर्माण के समय एक नया तरीका प्रयोग में लाया जाएगा और इससे भविष्य में मंदिर के इतिहास को लेकर किसी तरह का कोई विवाद ना हो।
राम मंदिर का निर्माण किया जाएगा, उसमें 2000 फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखा जाएगा। इस टाइम कैप्सूल में एक ताम्रपत्र पर Ayodhya की इस राम जन्मभूमि, राम मंदिर से जुड़ी हर बात लिखी होगी, इसका पूरा इतिहास लिखा होगा, कोर्ट के फैसले से लेकर हर बात का इसमें जिक्र होगा, ताकि अगर भविष्य में कभी भी कोई इस जन्मभूमि या मंदिर से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहे तो इसमें मिल सके। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, Ayodhya.
श्रीराम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, लेकिन इस पल के मंदिर निर्माण से जुड़े हुए लोगों को लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी, सालों कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़े। भविष्य में ऐसी परिस्थितियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए श्रीराम जन्मभूमि तीर्थक्षेत्र ट्रस्ट अब राम मंदिर निर्माण स्थल पर जमीन में लगभग दो हज़ार फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखेगा। इसका मकसद यह है कि सालों बाद भी यदि कोई श्रीराम जन्मभूमि के बारे में जानना चाहे तो वो इससे जान सकता है। इसीलिए श्रीराम जन्मभूमि मंदिर पर मंदिर निर्माण के समय एक नया तरीका प्रयोग में लाया जाएगा और इससे भविष्य में मंदिर के इतिहास को लेकर किसी तरह का कोई विवाद न हो।
राम मंदिर का निर्माण किया जाएगा, उसमें 2000 फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखा जाएगा। इस टाइम कैप्सूल में एक ताम्रपत्र पर Ayodhya की इस राम जन्मभूमि, राम मंदिर से जुड़ी हर बात लिखी होगी, इसका पूरा इतिहास लिखा होगा, कोर्ट के फैसले से लेकर हर बात का इसमें जिक्र होगा, ताकि अगर भविष्य में कभी भी कोई इस जन्मभूमि या मंदिर से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहे तो इसमें मिल सके। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, Ayodhya.
श्रीराम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, लेकिन इस पल के मंदिर निर्माण से जुड़े हुए लोगों को लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी, सालों कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़े। भविष्य में ऐसी परिस्थितियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए श्रीराम जन्मभूमि तीर्थक्षेत्र ट्रस्ट अब राम मंदिर निर्माण स्थल पर जमीन में लगभग दो हज़ार फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखेगा। इसका मकसद यह है कि सालों बाद भी यदि कोई श्रीराम जन्मभूमि के बारे में जानना चाहे तो वो इससे जान सकता है। इसीलिए श्रीराम जन्मभूमि मंदिर पर मंदिर निर्माण के समय एक नया तरीका प्रयोग में लाया जाएगा और इससे भविष्य में मंदिर के इतिहास को लेकर किसी तरह का कोई विवाद न हो।
ram mandir का निर्माण किया जाएगा उसमें 2000 फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखा जाएगा। इस टाइम कैप्सूल में एक ताम्रपत्र पर Ayodhya की इस राम जन्मभूमि, ram mandir से जुड़ी हर बात लिखी होगी, इसका पूरा इतिहास लिखा होगा, कोर्ट के फैसले से लेकर हर बात का इसमें जिक्र होगा, ताकि अगर भविष्य में कभी भी कोई इस जन्मभूमि या मंदिर से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहे तो इसमें मिल सके। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, Ayodhya.
श्रीराम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, लेकिन इस पल के मंदिर निर्माण से जुड़े हुए लोगों को लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी, सालों कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़े। भविष्य में ऐसी परिस्थितियों का सामना न करना पड़े, इसके लिए श्रीराम जन्मभूमि तीर्थक्षेत्र ट्रस्ट अब राम मंदिर निर्माण स्थल पर जमीन में लगभग 2000 फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखेगा। इसका मकसद यह है कि सालों बाद भी यदि कोई श्रीराम जन्मभूमि के बारे में जानना चाहे तो वो इससे जान सकता है। इसीलिए श्रीराम जन्मभूमि मंदिर पर मंदिर निर्माण के समय एक नया तरीका प्रयोग में लाया जाएगा और इससे भविष्य में मंदिर के इतिहास को लेकर किसी तरह का कोई विवाद ना हो।
ram mandir का निर्माण किया जाएगा उसमें 2000 फीट नीचे एक टाइम कैप्सूल रखा जाएगा। इस टाइम कैप्सूल में एक ताम्रपत्र पर Ayodhya की इस राम जन्मभूमि, ram mandir से जुड़ी हर बात लिखी होगी, इसका पूरा इतिहास लिखा होगा, कोर्ट के फैसले से लेकर हर बात का इसमें जिक्र होगा, ताकि अगर भविष्य में कभी भी कोई इस जन्मभूमि या मंदिर से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहे तो इसमें मिल सके। कैमरा सहयोगी राजू के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, Ayodhya.